बच्चों, आज हम सब हिंदी पाठ्य पुस्तक आरोह के अंतर्गत काव्यखंड का दूसरा पाठ मीरा के पद का प्रसंग सहित व्याख्या पढ़ेंगे। यह पद मीरा मुक्तक से लिया गया है। इसमें मीराबाई की कृष्ण के प्रति अनन्य भक्ति भावना प्रकट हुई है। मीरा कृष्ण के प्रति इस तरह समर्पित हैं कि वे अपने भक्ति की राह में आने वाली संसा, सांसारिक बंधनों को भी त्याग चुकी हैं। तो आइए कविता वाचन करते हैं। मेरे तो गिरधर गोपाल, दूसरो न कोय, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोय। छाड़ी दई कुल की कानी, कहाँ करी है कोई, संतन डिग बैठ बैठ लोक लाज खोई। कृष्ण की दीवानी मीरा अपने प्रेम को व्यक्त करती हुई कहती हैं कि मेरे तो इस संसार में गिरधर गोपाल ही हैं, उनके सिवाय मेरा अन्य कोई नहीं है। यहाँ गिरधर और गोपाल दोनों शब्द, दोनों नाम श्री कृष्ण के लिए ही कहा गया है। गिरधर का अर्थ है गिरी यानी पर्वत, धर का मतलब धारण करने वाला, पर्वत को धारण करने वाला अर्थात श्री कृष्ण। श्री कृष्ण जी जब ब्रजवासियों को मूसलाधार वर्षा से गोवर्धन पर्वत को हाथ में उठाकर, उंगली में उठाकर रक्षा किए थे और तभी से उनको गिरधर नाम पड़ा, गिरधन, गिरधर कहा जाता है। और गोपाल का अर्थ है गौ को पालन करने वाला, गौ की रक्षा करने वाले अर्थात श्री कृष्ण जी। तो यहाँ मीराबाई श्री कृष्ण को दोनों नामों से संबोधित करते हुए कहती हैं कि मेरे तो गिरधर गोपाल ही सब कुछ है, उनके सिवा मेरा यहाँ कोई नहीं है। जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोए। यहाँ कृष्ण की छवि का वर्णन करते हुए कहती हैं कि जिनके सिर पर मोर का मुकुट विराजमान है, जो मोर का मुकुट धारण किए हुए हैं अपने मस्तक पर, वही मेरे पति हैं, वही मेरे स्वामी हैं। छाड़ी दई कुल की कानी कहाँ करी है कोई। कुल की कानी यानी कि कुल यानी वंश, अपने वंश अपने परिवार की कानी माने मर्यादा। मैंने अपने वंश की मर्यादा, परिवार की मर्यादा को भी छोड़ दिया है, छाड़ दी मैंने छोड़ दिया है। कहाँ करी है कोई, कोई क्या कर लेगा, क्या कहेगा, इसका मुझे कोई चिंता नहीं है। मैंने कृष्ण के प्रेम में अपने कुल की मर्यादा को भी छोड़ चुकी हूँ।
संतन डिग बैठी बैठी लोक लाज खोई। आगे कहती हैं कि संतन डिग डिग मने पास में, साथ में, मैं संतों की सभा में, संतों के साथ में बैठ बैठ कर लोक लाज को भी खो चुकी हूँ। कहने का मतलब है कि मैं संतों की समागम में, संतों के साथ बैठती हूँ और जो उस, जो सामाजिक मर्यादा है उसको भी मैं खो चुकी हूँ, उसका भी मुझे चिंता नहीं है, क्योंकि मेरे पास श्री कृष्ण का प्रेम है, श्री कृष्ण मेरे आराध्य हैं। आंसुअन जल सींच सींच प्रेम बेल बोई। आगे कहती हैं कि मैंने आ, आ, अपने आंसुओं से, आंसुओं के जल से सींच सींच कर प्रेम के बेल को बोया है। मतलब कि मैंने अपनी कृष्ण के अप, कृष्ण के प्रेम रूपी बेल को मैंने अपने आंसुओं से सींच सींच कर बोया है। अब तो बैल फैल गई हैं, आनंद फल होए। अब वो जो बैल है श्री कृष्ण के प्रेम रूपी बैल को, बैल अब फैल गया है, विस्तार कर गया है, बड़ा हो गया है। अब उससे आनंद फल मिलने लगा है, मतलब अब उसमें मुझे आनंद आने लगा है। कहने का मतलब यह है कि मैंने कृष्ण के प्रेम रूपी बेल को बोया है और उसे अपने विरह रूपी अश्रुओं से सींचा है। अब उस उसके बाद उसमें से वो जो बैल है, वो जो प्रेम रूपी बैल फैल गया है, विस्तार कर गया है और उसमें मुझे आनंद आने लगा है। दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, दधिमत घृत काढ़ लियो छारी दही छोई। यहाँ कहती है कि मैंने दूध को मथनी से, जो दही मथने वाला मथनी होता है, बड़े ही प्रेम से उसे बिलोया है, यानी मथा है। दधि मत घृत काढ़ लियो है और दही को मथकर उसमें से घृत, घृत मने घी, मथी मने मथना, दही को मथकर उसमें से घी को निकाल लिया है, निकाल लिए हैं और छार दही छोई, और जो छाछ है उसको मैंने छोड़ दिया है। कहने का मतलब यह है कि मीराबाई कृष्ण के प्रेम रूपी घृत को, कृष्ण के भक्ति रूपी घी घृत को अपने हृदय में बसा ली हैं। कृष्ण के प्रेम रूपी मक्खन को, यानी वो उस प्रेम को अपने हृदय में बसा ली है और जो संसारी में सांसारिक मोहमाया है उसको वो छाछ स्वरूप मानकर उसे छोड़ दी हैं। भगत देखी राजी हुई, जगत देखी रोई। कहती हैं कि मैं भक्तों को देखकर मुझे प्रसन्नता होती है, खुश होती हूँ। सत समागम संतों की सभा को देखकर मुझे बहुत ही प्रसन्नता होती है। जगत देख रोई, और ये जगत, ये संसार को देखकर मुझे रोना आता है। इन इस सांसारिक लोगों को देखकर मुझे कष्ट होता है कि अभी तक ये इस माया जाल में लिप्त हैं, फंसे हुए हैं।
इसलिए मुझे दुख होता है। दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोह। मीराबाई कहती हैं कि हे गिरधर गोपाल, मैं आपकी दासी हूँ। यहाँ मीराबाई गिरधर गोपाल से प्रार्थना करते हुए कहती हैं कि हे गिरधर, हे गोपाल, मैं आपकी दासी हूँ, तारो अब मोह, अब आप मुझे इस संसार रूपी सागर से तारिए, पार उतारिए। कहने का मतलब है कि अब आप मेरा उद्धार कीजिए और प्रतीक्षा न कराइए। तो बच्चों, यहाँ ये पद का भावार्थ समझ में आया होगा। तो काव्यगत विशेषता देखते हैं इस पद का। भाव पक्ष में है मीरा का कृष्ण के प्रेम अनन्य है, कृष्ण के प्रति प्रेम अनन्य है, वे उनके प्रति पूरी तरह से समर्पित हैं। और यहाँ संसार को निस्सारता दिखाया गया है कि यह संसार निस्सार है और कवित्री भक्ति को ही सार तत्व मानती हैं और संसार को असार मानती हैं। कला पक्ष में है यहाँ रूपक अलंकार है, जैसे प्रेम रूपी बेल, आनंद रूपी फल फल में रूपक अलंकार है। दूध की मथनिया छोई में अन्योक्ति अलंकार है। अनुप्रास अलंकार भी है, गिरधर गोपाल, मोर मुकुट, कुल की कानी, कहाँ करी है, लोक लाज, इसमें अनुप्रास अलंकार है। बैठ बैठ सींची सींची में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। यहाँ एक ही शब्द दो बार आया है, दोनों का अर्थ समान है, तो ये पुनरुक्ति प्रकाश है। भक्ति रस और शांत रस का मिला जुला रूप है, भाषा ब्रज और राजस्थानी है।